हेलो स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में हम सीखेंगे Binary Search representation. तो Binary Search representation सीखने से पहले आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर एक वीडियो मिलते रहें। I hope कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया होगा अभी तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Binary Search और लीनियर सर्च, ये दो वैल्यू सर्च करने के एल्गोरिदम हैं। ये एरे में से दी गई वैल्यू को ढूंढते हैं और ढूंढी हुई वैल्यू का इंडेक्स रिटर्न कर देते हैं कि ढूंढी हुई वैल्यू एरे में किस इंडेक्स पर मिली है। तो इस तरह से लीनियर सर्च और Binary Search ये दोनों एरे में से वैल्यू ढूंढते हैं और उसका इंडेक्स रिटर्न करते हैं। तो अब लीनियर सर्च जो है ये स्मॉलर एरे और अनसॉर्टेड एरेज के साथ बहुत अच्छे से काम करता है। लीनियर सर्च के केस में अगर एरे छोटी है और उसमें वैल्यू जो रखी है वो अरेंज्ड नहीं है तो लीनियर सर्च अच्छे से काम करेगा। पर अगर एरे बहुत बड़ी है हमारे पास तो इस केस में लीनियर सर्च स्लो हो जाएगा। लीनियर सर्च की जो वर्किंग है वो स्लो होगी। So for large array linear search is slow. तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए Binary Search है। तो Binary Search जो है वो सर्च करने के ऑपरेशन की स्पीड को बढ़ा देती है। पर हमें यहाँ पे Binary Search के केस में एक स्पेशल केयर रखनी पड़ती है, एक चीज ध्यान में रखनी पड़ती है कि हमारे पास जो एरे में वैल्यूज रखी हुई हों वो अरेंज्ड हों। Array must be sorted for performing binary search. Binary search को करने के लिए एरे की वैल्यू सॉर्टेड होनी चाहिए। तो इस तरह से Binary Search की जो है सर्च ऑपरेशन की स्पीड बढ़ जाती है। तो I hope कि आपको लीनियर सर्च और Binary Search में जो कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं वो अच्छे से क्लियर हो गए होंगे कि लीनियर सर्च स्मॉलर एरे और अनसॉर्टेड एरे के साथ अच्छे से काम करती है और Binary Search जो है ये सॉर्टेड एरे के साथ अच्छे से काम करती है। तो चलिए सीखते हैं कि Binary Search की रिप्रेजेंटेशन को कैसे करना है।
To perform binary search we need, अब Binary Search करने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए? एक तो हमें एरे चाहिए, जिस एरे में से हमें वैल्यू ढूंढनी है, और सेकंड हमें क्या चाहिए? सेकंड हमें चाहिए तीन variables. We need three variables. एक तो स्टार्ट वेरिएबल चाहिए हमें, एंड वेरिएबल और एक मिड। हमें पता होना चाहिए कि हमारे एरे जो है वो स्टार्ट कहाँ से हो रही है, किस इंडेक्स से स्टार्ट हो रही है, और एरे का लास्ट इंडेक्स कौन सा है, एंड इंडेक्स कौन सा है। और इसके बाद हमने एरे का मिड इंडेक्स निकालना है। मिड इंडेक्स कैसे निकालेंगे? मिड इंडेक्स हम निकालेंगे इस फॉर्मूले के साथ, start plus end divided by two. Start index को एंड इंडेक्स को दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करना है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग इंडेक्स हमारे पास क्या है? जीरो है, और एंड इंडेक्स हमारे पास क्या है? टेन है। तो यहाँ पे जब टू से डिवाइड किया जाएगा तो हमारे पास मिड वैल्यू फाइव आएगी। तो यहाँ पे मिड इंडेक्स फाइव आ चुका है। तो इस तरह से Binary Search करने के लिए एक तो एरे चाहिए और तीन वेरिएबल्स हमें चाहिए, स्टार्ट, मिड और एंड। तो इस तरह से, और अब हमें क्या चाहिए, जो वैल्यू हमें ढूंढनी है वो भी हमें पता होनी चाहिए। सपोज सर्चिंग आइटम is 24, मान लो हमें 24 इस एरे में से ढूंढवाना है हमारे एल्गोरिदम से। तो अब क्या करना है, अब हमें कंपेयर करना होगा। किसको कंपेयर करना है? एरे का जो हमने मिड निकाला है, मिड पे रखी हुई वैल्यू को कंपेयर करना है सर्चिंग आइटम के साथ। अब सर्चिंग आइटम कौन सी है हमारी? 24। तो अब 24 को कंपेयर करेंगे हम 22 के साथ। तो अब जब भी कंपेयर करना है तो हमारे पास दो केसेस हो सकते हैं, हमारे पास दो केसेस हो सकते हैं। एक तो केस है हमारे पास कि अगर जो वैल्यू हमें ढूंढनी है वो मिड वाली वैल्यू से बड़ी भी हो सकती है। अगर ढूंढे जाने वाली वैल्यू मिड से बड़ी है तो हमें क्या करना है, तो हमें जो सर्चिंग स्टार्ट करनी है वो मिड से राइट की तरफ करनी है। We start searching to the right side of the mid value.
तो दूसरा केस क्या है? ऐसा भी हो सकता है सर्चिंग आइटम जो है वो मिड वैल्यू से स्मॉलर हो। अगर लेस है तो हम जो वैल्यू ढूंढेंगे वो मिड से लेफ्ट साइड की तरफ ढूंढेंगे। We start searching to the left side of mid value. तो आपको बहुत अच्छे से ये सुनना है और समझना है, तब आपको Binary Search अच्छे से क्लियर होगी। तो ये दो केसेस हैं जब हमने मिड निकालना है जो हमें चेक करने हैं। तो now searching item, इस केस में हमारे पास सर्चिंग आइटम जो है वो ग्रेटर है mid value of the array, array की मिड वैल्यू से ग्रेटर है। सर्चिंग आइटम के कौन सी है? 24, 24 कौन सी वैल्यू है? 22, ये तो 22 से बड़ी है। अब हम किस तरफ स्टार्ट करेंगे ढूंढना? मिड से राइट, मिड से राइट की तरफ। We start searching to the right side of mid value and we ignore the left side of mid value. और मिड वैल्यू की जो लेफ्ट साइड है वो हम इग्नोर कर देंगे। तो अब हमारे पास मिड से राइट साइड की एरे हमारे पास बची है। तो अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट, फिर से आ, हम स्टार्ट, मिड और एंड फाइंड आउट करेंगे। अब हमारा स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? ये राइट साइड की एरे से। ये जो स्टार्ट है अब मिड से एक आगे आ जाएगा। Now start goes to sixth index. Now start goes to sixth index. तो स्टार्ट कहाँ पे आया है हमारा? मिड से एक आगे। Start equal to mid plus one. तो इस तरह से एंड चेंज नहीं होगा, एंड डज not change. तो अब हमारे पास स्टार्ट आ चुका है, एंड आ चुका है। तो अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? मिड। तो मिड कैसे फाइंड आउट किया था? जैसे फॉर्मूला हमने पहले बताया, mid equal to start plus end divided by two. Same step now we perform. So start now is six, end कितना है? टेन है। तो ten plus six sixteen divided by two, mid कितना हुआ? एट। तो इस तरह से अब हमारे पास मिड एट आ चुका है। अब हमें क्या करना है? जो वैल्यू ढूंढनी है उसको कंपेयर करना है मिड के साथ, मिड की इंडेक्स पे रखी हुई वैल्यू के साथ। अब एट्थ इंडेक्स पे मिड है हमारा, तो एट्थ इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू है? 48। तो अब हम 48 को कंपेयर करेंगे सर्चिंग आइटम के साथ। अब सर्चिंग आइटम तो स्मॉलर है 48 से, तो अब हम किस तरफ जाएंगे?
Now searching item is less than mid value of array. We now we start searching to the left side of mid value. अब हम मिड वैल्यू से लेफ़्ट साइड की ओर सर्चिंग करेंगे, ढूंढना शुरू करेंगे। जो वैल्यू होगी लेफ़्ट साइड पे होगी और इग्नोर किसको करेंगे? Right side of the mid value. तो अब इग्नोर कर दिया हमने राइट साइड को। इग्नोर करने के बाद अब हमें फिर दोबारा से start mid index find out करने हैं। तो अब हमारा स्टार्ट तो सेम ही रहेगा सिक्स, बट एंड चेंज होगा। एंड टेंथ से सेवन पे आ जाएगा एंड गोज टू सेवंथ। कहाँ पे आया? मिड से एक कम हो गया। एंड हमारा क्या हो गया? मिड से एक पीछे, मिड माइनस वन। तो अब हमारे पास स्टार्ट भी आ चुका है, एंड भी आ चुका है। तो इस तरह से अब हमें फिर से मिड निकालना है। तो मिड के निकालने के लिए फिर से हमारा स्टेप सेम। तो इसी तरह से आपको स्टेप चलाने हैं, रन करते जाना है। स्टार्ट में सिक्स आया, एंड में seven, divided by two, thirteen divided by two. अब हमारे पास सिक्स आ गया, पॉइंट हम इग्नोर कर देंगे क्योंकि सिक्स पॉइंट फाइव होगा अगर हम फुली डिवाइड करें तो। सिक्स इंडेक्स जो है, अब हमारा मिड जो है वो सिक्स पे आ चुका है। स्टार्ट भी सिक्स पे, मिड भी सिक्स पे। ओके, तो अब नाउ अब हम मिड कंपेयर करेंगे। मिड पे जो वैल्यू है वो ट्वेंटी फोर है, तो हमारी ढूंढनी जो वैल्यू है वो भी कौन सी है? वो भी ट्वेंटी फोर है। दोनों दोनों वैल्यू सेम है। तो इस तरह से अब हमारी सर्चिंग सक्सेसफुल हो चुकी है, हम वैल्यू ढूंढ चुके हैं। Searching value is at six index. हम, हमारी जो वैल्यू ढूंढनी थी वो कहाँ पे है? सिक्स इंडेक्स पे है। तो I hope कि आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा आज का सेशन कि कैसे रिप्रेजेंटेशन आपको करनी है। तो इस तरह से आपने एग्जाम में रिप्रेजेंट करके दिखाना है जब भी आपको Binary Search की रिप्रेजेंटेशन बोली जाए। तो आज का सेशन यहीं पे स्टॉप करते हुए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then have a nice time. Thank you and keep on watching our channel.